फ्रेंड्स, किसी भी एयरलाइंस का PNR कैसे चेक करते हैं या उसका स्टेटस चेक करना हो गया, चाहे वो वेब चेक इन हो या फिर बुकिंग मैनेज करना है या फिर आपको अपना टिकट जो है वेरीफाई करना है, सो आप जो है खुद से ही कैसे अपना टिकट जो है वेरीफाई कर सकते हैं। यानी आप उससे यह भी चेक कर सकते हैं कि आपका टिकट जो है ऑनलाइन शो कर रहा है या फिर नहीं शो कर रहा है। सो बने रहिए आज की इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ साथ में बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और ऐसी नॉलेजेबल वीडियो आप तक पहुंचती रहे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाला हूं, अगर आप Vistara airlines का ticket ले लेते हैं और अगर आपका किसी और भी एयरलाइंस का ticket है उसको चेक करना चाहते हैं, सो इस चैनल पे काफ़ी वीडियो मिल जाएगी जो कि अलग-अलग एयरलाइंस के बारे में बता रखा है कि कैसे उसका जो है आप ticket वेरीफाई करेंगे। सो चलिए फ्रेंड्स, कंप्यूटर स्क्रीन पे चलता हूँ और वहाँ पे जो है आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपना भी ticket जो है चेक कर सकते हैं और उसका प्रिंट भी अगर आप निकालना चाहते हैं सो कैसे आप उसका प्रिंट भी निकाल सकते हैं। सो चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं।
सो फ्रेंड्स, आपको अपने मोबाइल या कंप्यूटर के स्क्रीन पर आ जाना है और आप जो भी ब्राउज़र यूज करते हैं उसको ओपन कर लेना है। सो चलिए ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जो है ब्राउज़र को ओपन कर लिया है। अब जैसे ही आपका ब्राउज़र ओपन हो जाता है, आपको सिंपली सर्च बार में टाइप करना है W W dot air Vistara dot com और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आप वहां पे क्लिक करके डायरेक्ट जो है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। सो जैसा कि देख सकते हैं, जैसे ही आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे सो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले कंट्री लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, सो इसको आपको क्लोज कर देना है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे कई सारा ऑप्शन मिल जाता है एंड नीचे आएंगे, स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे ऊपर में एक आपको ऑप्शन मिलता है मैनेज बुकिंग का एंड चेक इन का एंड flight status का। सो आपको करना क्या है, सिंपली मैनेज बुकिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करते ही आपको दो ऑप्शन मिलता है, एक है बुकिंग रेफरेंस नंबर का एंड दूसरा ऑप्शन जो है लास्ट नेम का। सो बुकिंग रेफरेंस नंबर में सबसे पहले आपको जो है रेफरेंस नंबर यानी PNR number को जो है टाइप कर लेना है। अगर आपको यह नहीं समझ में आता है तो आपके ticket पे भी PNR number लिखा हुआ मिल जाता है, सो उसको आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। PNR number टाइप करने के बाद लास्ट नेम में आपको अपना लास्ट नेम टाइप करना है एंड उसके बाद आपको सिंपली सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
सो जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपका बुकिंग का जो डिटेल्स है सब ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से आप अपना PNR number कंफर्म कर सकते हैं एंड बुकिंग डेट भी कंफर्म कर सकते हैं। और नीचे आएंगे तो आपका नेम भी फुल दिखाया जाएगा। एंड यहाँ से अगर आपको टिकट नंबर भी नहीं पता है सो टिकट नंबर भी आपको यहाँ से मिल जाता है। और यहाँ पे देख सकते हैं ऐड कॉन्टैक्ट डिटेल्स का ऑप्शन आ रहा है, यानी अगर आप कुछ चेंज करना चाहते हैं अपने टिकट में सो यहाँ पे आपको मेल आईडी मोबाइल नंबर डाल के कंटिन्यू करना होगा। सो यहाँ पे मैं कुछ चेंज नहीं करने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स यहाँ पे सिर्फ आपको चेक करके दिखा रहा हूँ ताकि आप भी अपना टिकट जो है ऐसे चेक कर पाएँ। सो सिंपली स्क्रॉल करेंगे और कहाँ से कहाँ तक की आपकी फ़्लाइट है वह भी आप यहाँ से देख सकते हैं। कौन से एयरपोर्ट से आपको डिपार्चर होना है और कौन से एयरपोर्ट पे जो है कितने बजे अराइवल होना है। कहने का मतलब यह है कि आपको पूरा डिटेल इसमें देखने को मिल जाता है। और अगर आपकी फ़्लाइट वाया करके है तो यहाँ पे वाया जितना घंटा का वेटिंग है, कौन से एयरपोर्ट पे है, सो वह भी आप यहाँ पे चेक कर पाएंगे। हालांकि यह टिकट पे भी लिखा हुआ मिल जाता है। सो ऐसे जो है आप अपना PNR वेरीफाई कर सकते हैं, टिकट जो है चेक कर सकते हैं और अगर आप इसको प्रिंट करना चाहें सो प्रिंट भी कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप किसी और भी एयरलाइंस का चेक करना चाहते हैं सो उसका वीडियो ऑलरेडी बना दिया हूँ, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। सो वीडियो पूरा वॉच कर सकते हैं। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.